दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से एक कहानी डिस्कस करूँगा जिसका नाम है टू lady rams. इस कहानी को लिखा था Mulk raj anand ने। सिर्फ इसकी समरी नहीं बताऊँगा, क्रिटिकली एनालाइज भी करूँगा, मतलब इसका क्रिटिकल एनालिसिस भी आपको मिलेगा, सिर्फ समरी नहीं मिलेगी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
Mulk raj anand की ये जो कहानी है टू lady rams, इस वीडियो में मैं इस कहानी का एसेंस आपको समझाने की कोशिश करूँगा। मेन आइडिया जो है इसके थ्रू क्या कहना चाहते हैं Mulk raj anand समरी के साथ साथ। तो कहानी शुरू करते हैं। एक सरकारी ठेकेदार था लाला जिंदाराम, जिसकी दो बीवियां थी। एक थी सत्तावन साल की सुखी और दूसरी थी बत्तीस साल की शकुंतला। अब आप कहोगे दो बीवियां, तो दोस्तों ये आज़ादी से पहले का टाइम चल रहा है, अंग्रेज़ों का राज। हालांकि अंग्रेज़ी गवर्नमेंट के टाइम पर भी दो बीवियां रखने की परमिशन नहीं थी, लेकिन एक कानून था, मिताश्र कानून, मिताश्र लॉ कहा जाता है जिसको, जिसके अकॉर्डिंग आदमी एक से ज़्यादा शादियां तब कर सकता है अगर उसकी पहली पत्नी से उसको बेटा नहीं हो रहा है तो। इस बात पर ध्यान देना, बेटा नहीं हो रहा है तो। ये विरासत को सेव करने वाली चीज़ थी कि आपकी संपत्ति की रक्षा कर रही है सरकार अगर आपको ये परमिशन दे रही है तो। तो बात साफ सी है कि लाला जिंदाराम की जो सत्तावन साल की बीवी है वो बच्चा पैदा नहीं कर पा रही थी, इसलिए उसको दूसरी शादी करनी पड़ी। और ऐसे लोगों को भी दो शादियां करने के लिए लड़कियां वही लोग देते हैं जो गरीब होते हैं, एक्सट्रीमली गरीब होते हैं। उनके घरों में जवान गोरी लड़कियां होती हैं जिन्हें समाज में सीढ़ी चढ़ने के लिए कोई और रास्ता मिलता नहीं है, अपॉर्चुनिटी मिलती नहीं है, तो अपने से बड़े उम्र की आदमी से शादी करनी पड़ती है। तो ये छोटी वाली औ-, औरत जो है इस घर की, वो ऐसे आई है इस घर में। लेकिन लाला की घर की सिचुएशन तब ख़राब हो गई जब शादी के बाद उनकी दोनों बीवियों में आए दिन समय-समय पर आपस में लड़ाई होती थी। इस लड़ाई को शांत रखने के लिए लाला ने अपने घर को दो हिस्सों में बांट दिया कि घर का ये हिस्सा तुम्हारे लिए है और ये हिस्सा तुम्हारे लिए है। उन्होंने काम भी बांट दिए, नौकर भी बांट दिए, साथ ही अपने आप को भी बराबर बराबर बांट दिया। वो हफ्ते में निश्चित दिनों पर, वैकल्पिक, वैकल्पिक दिनों पर आधा प्यार इस बीवी को देता था, आधा प्यार उस बीवी को देता था। मैंने आपको बताया कि दोनों बीवियों के नौकर भी बटे हुए थे जो एक दूसरे को नफ़रत की नज़र से देखते थे। बड़ी बीवी अब भी अपने आप को छोटी वाली से ऊपर मानती थी, क्योंकि उससे लगता था कि छोटी वाली सिर्फ एक ऑप्शन है, अगर वो बच्चा पैदा कर पाती तो ये कभी ना आती, इसलिए वो खुद को ऊपर मानती है, इसलिए वो खुद को सुपीरियर मानती है। अब एक दिन क्या होता है, लाला को ब्रिटिश राज के प्रति वफादारी के लिए, क्योंकि लाला अच्छी पोजीशन पर है, नाइटहुड की उपाधि देने का फैसला किया गया।
अब लाला के पास बधाइयों के लेटर्स पे लेटर्स आने लगे, लेकिन हंगामा तो इस बात पर मच गया कि लाला जी को गवर्नर के गार्डन की पार्टी में बुलाया गया है। गवर्नर के गार्डन पार्टी में इनविटेशन मिलना कोई छोटी बात नहीं थी, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह आ गई कि इनविटेशन लेटर पर लेडी राम लिखा हुआ था, लाला के नाम के अलावा लेडी राम लिखा हुआ था। मतलब वो दोनों बीवियों में से एक को अपने साथ में उसे ले जाना पड़ेगा। यहाँ पर लेडी राम्स नहीं लिखा हुआ था दोस्तों, लेडी राम लिखा हुआ था। मतलब बीवी को अपने साथ लाइए। उनको ये नहीं पता था कि इसकी दो बीवियाँ हैं, कौन सी पत्नी को ले जाए, ये दुविधा थी लाला के मन में। तो वो जाकर अपनी छोटी बीवी से बोलता है, उसको लगता है कि छोटी वाली दिखने में खूबसूरत है तो अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। तो वो छोटी वाली बीवी को बोलता है जाकर नई साड़ी खरीद लो। अब ये बात नौकरों से बड़ी वाली को पता चल जाती है, वो नाराज़ हो जाती है। वो ऐसी नाराज़ होती है कि छोटी वाली के एरिया में घुस जाती है, तमाशा मचाने लगती है। कोल्ड वॉर जो काफ़ी टाइम से रुका हुआ था वो फिर से शुरू हो जाता है दोनों के बीच में कि तू तो कल आई है, तू कैसे जा सकती है। कुल मिलाकर हंगामा होने लगता है और घर के बट्टे से ये थोड़ी बहुत शांति छाई थी, मैंने आपको बताया, वो शांति भंग हो गई। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों औरतें अपने पति को अपने लिए भगवान राम जैसा मानती है, इसलिए बात सिर्फ झगड़े पर होती तो चलता था, लेकिन झगड़ते झगड़ते दोनों मारपीट पर उतर आई, एक दूसरे को मारने पीटने लगी। शाम को जब वो लाला साहब घर पर लौटते हैं तो वो दोनों को ले जाने का फैसला करते हैं, क्योंकि उनको फाइनली ये एहसास हो जाता है कि वो वो एक बड़े सरकारी ओहदे पर हैं और अगर चाहें तो अपनी दोनों बीवियों को अपने साथ में ले जा सकते हैं। जो लेटर पर लेडी राम लिखा हुआ है उसकी जगह लेडी राम्स भी लिखवा सकते हैं। तो उन्होंने अपनी दोनों पत्नियों को पार्टी में ले जाने का फैसला किया और वो वास्तव में ले गए, जिसे देखकर पार्टी में मौजूद बड़े से बड़े लोग जो वहाँ पर मौजूद थे, मुंह से बोले तो नहीं लेकिन मन ही मन हंस रहे थे। तो यहाँ पर ये कहानी ख़त्म होती है, लेकिन अगर हम गहराई से समझे तो ये कहानी बड़ा सटायरिकल वे में लिखी गई है। उस वक्त की सरकार को क्रिटिसाइज़ करने के लिए कि क्यों सरकार ने डुअल मैरिज को लीगल करके रखा है। अगर एक औरत का बच्चा पैदा नहीं हो रहा है, सॉरी सॉरी बच्चा नहीं, यहाँ पर एक औरत का लड़का पैदा नहीं हो रहा है, तो आदमी कितनी भी शादी कर सकता है और इसमें पहली पत्नी कुछ भी नहीं बोलेगी। वो इस चीज़ को सही मानती है, इस प्रथा को सही मानती है, क्योंकि जब उसे पता चलता है कि वो बांझ है, वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती, तो एक इंसान के रूप में उसका सिर्फ इतना ही मूल्यांकन होता है कि परिवार में वो वारिस पैदा करने की कैपेसिटी रखती है या नहीं।
साथ ही ये कैसी सोसाइटी है जिसमें दो औरतें अपने पति का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए, खींचने के लिए रस्सा-कशी का गेम खेल रही हैं। तीसरा, रीडर इस बात पर फोकस करता करता भूल जाता है, एक बात पर फोकस करता करता भूल जाता है कि पहली पत्नी के साथ गलत हुआ मानते हैं, लेकिन दूसरी पत्नी के साथ में भी तो गलत ही हुआ। इतने ताज्जुब की बात है कि एक औरत पहले से शादीशुदा आदमी से शादी करने के लिए राजी हो गई। दूसरी तरफ लाला और उसके जैसे लोग अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग नियमों को बदल देते हैं, क्योंकि उनके पास ऐसा करने के लिए पैसा है, पावर है। ये चीज़ ये बताती है कि जिसके समय चाहे कैसा भी हो, जिसके हाथ में पैसा और पावर है, सत्ता है, वो हमेशा सर्वोच्च स्थान पर रहेगा। तो यहाँ पर ये कहानी ख़त्म होती है। मैंने सिर्फ कहानी के अलावा एनालिसिस भी किया है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी भी समझ में आई होगी, इसके साथ साथ इसका क्रिटिकल एनालिसिस भी समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।